Vivo Y15 lens setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा वीवो के फ़ोन पे आप Lens Setting कैसे कर सकते हैं, कैसे करके आप लेंस वगैरह को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यदि दोस्तों आपको भी जानना है तो वीडियो को यहाँ पर अंत तक जरूर देखें। यहाँ पर जो लेंस का सेटिंग है मैं आपको बस वो शो करके बता दूंगा, ठीक है, कैसे कैसे यूज़ करना है, कैसे उसका इस्तेमाल होता है, तो मैं आपको वो भी बता दूंगा यहाँ पर। तो आप सिंपली वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सबसे पहले तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर लीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कैमरा के अंदर पे लेके जाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कैमरा जो है ओपन हो चुका है। तो कैमरा ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लेंस दिखाई दे रहा होगा साइड में, ठीक है। तो इसको एक बार सीधा कर लेते हैं। तो आपको दोस्तों यहाँ पे लेंस दिखाई दे रहा होगा। तो हमारा जो लेंस का सेटिंग है वो यहीं पर है। तो इसमें क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाते हैं, सुपर वाइड एंगल, यहाँ पर बोके का ऑप्शन है, सुपर मैक्रो का ऑप्शन है, ठीक है। तो सुपर वाइड एंगल में दोस्तों आप जो है पूरा वाइड एंगल क्लिक कर सकते हैं। ग्रुप में आप पिक्चर क्लिक करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं, ठीक है। बोके का ऑप्शन यहाँ पर है, दो मीटर्स के जो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है वो उसको काफ़ी अच्छे से जो है फोकस करते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको बैकग्राउंड वगैरह ब्लर करना है तो आप वो कर सकते हैं। उसके बाद आपको सुपर मैक्रो का ऑप्शन भी मिल जाते हैं। तो सुपर मैक्रो फोर सेंटीमीटर अवे में अच्छे से काम करते हैं, ठीक है। फोर सेंटीमीटर के आसपास जो भी ऑब्जेक्ट है, जैसे कि आप, आप बहुत सामने से जो है पिक्चर्स वगैरह क्लिक करना चाहते हैं तो वो आप सुपर मैक्रो और बोके के मदद से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन ऑप्शन दोस्तों आपको मिल जाते हैं कैमरा लेंस पे। यदि आपके कैमरा जो है यहाँ पर तीन है तो आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, चार है तो भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस दोस्तों ये है सेटिंग। तो इस प्रकार से आप जो है Lens Setting कर सकते हैं वीवो मोबाइल के अंदर पे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जाके लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.